जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Guru Ghantal. मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आज के सफर में हम डिस्कस करेंगे 2021 की कुछ इंपॉर्टेंट किताबों के बारे में जो 2021 में छपी, जो कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछी जा चुकी हैं अभी तक 2021 में जो हुए हैं और आने वाले कुछ एग्जामिनेशन में इनकी इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है। तो शुरू करते हैं आज का सफ़र। सबसे पहली किताब आती हुई दोस्तों ये Vahana Masterclass. इसको लिखा है एल्फ्रेदो कोवेली ने। जैसा कि आप लोग को स्क्रीन पर नजर आ रहा है, भगवान गणेश बने हुए हैं और उनका वाहन मूषक बना हुआ है। तो Vahana Masterclass लिखा है एल्फ्रेदो कोवेली ने। Next, TheLittleBookofEncouragement. दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है क्योंकि कई सारे एग्जामिनेशन जो कि 2021 में हुए हैं उनमें ये सवाल पूछा जा चुका है। इसको लिखा है तिब्बत के स्पिरिचुअल लीडर दलाई लामा ने, TheLittleBookofEncouragement. तीसरी किताब है दोस्तों राइट अंडर our nose. इसको लिखा है आर गिरिधरन ने, right under our nose. India 71 year test journey to triumph in Australia. जैसा कि आप लोगों को याद होगा कि इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया के गाबा में जब गाबा की फतेह, गाबा को फतेह किया और इंडिया की एक बी टीम ने, आप ये कह सकते हैं बड़े-बड़े प्लेयर इंडिया के चोटिल थे, लेकिन फिर भी इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को जीता। तो उस उपलक्ष्य में एक किताब लिखी गई है, India, India's 71 year test the journey to triumph in Australia. इसको लिखा है आर कौशिक ने। आर कौशिक ने, ये वो किताब है। Next, the frontier Gandhi my life and struggle. इसको लिखा है इम्तियाज अहमद साहिबजादा ने। फ्रंटियर गांधी दोस्तों किसे कहा जाता था? खान अब्दुल गफार खान को कहा जाता था। ये जो आज अफगानिस्तान वाला इलाका है, नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी एक वक्त में कहलाती थी, तो वहां पर फ्रंटियर गांधी के तौर पर जो स्ट्रगल कर रहे थे अंग्रेजों के अगेंस्ट में, वो थे Khan Abdul Ghaffar Khan. The frontier Gandhi my life and struggle, इसको लिखा है इम्तियाज अहमद साहिबजादा ने। ये किताब बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज उस इलाके पर तालिबान का कब्जा है, तो कहीं ना कहीं ये किताब बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। अमेठी संग्राम, ऐतिहासिक जीत, अनकही दास्तां। 2019 का इलेक्शन रिजल्ट आप लोगों को याद होगा। अमेठी जो कि कांग्रेस का गढ़ कहलाता था, यहां से राहुल गांधी हर साल जीतते चले आते थे, मतलब जब भी इलेक्शन होता था।
इस बार 2019 में जो इलेक्शन हुआ, जो लास्ट लोकसभा का इलेक्शन हुआ, उनमें स्मृति ईरानी को अमेठी से जीत हासिल हुई। तो उस उपलक्ष्य पे एक किताब लिखी गई है, अमेठी संग्राम, ऐतिहासिक जीत अनकही दास्तां। इसको लिखा है अनंत विजय ने। जैसा कि आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा, स्मृति ईरानी विक्ट्री का साइन शो करती हुई अमेठी की जीत के बाद। सुपरिपालना, सुपरिपालना इसको लिखा है डॉक्टर शैलेंद्र जोशी ने। सुपरिपालना। मनोहर पारिकर, ये एक ऐसा नाम है जिसे कोई भूल नहीं सकता। इनकी वो इमेज आज भी लोगों के जहन में आती है कि जब ये आ, कैंसर से पीड़ित थे और पाइप लगाकर बकायदा जो ऑक्सीजन पाइप होता है उसको लगाकर ये कंस्ट्रक्शन वर्क पर गए थे, कंस्ट्रक्शन देखने, तब ये गोवा के चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे। तो मनोहर पारिकर के ऊपर एक किताब लिखी गई है, Manohar Parrikar brilliant mind simple life. इनके बहुत सारे किस्से हैं कि सादा जीवन उच्च विचार वाले इंसान थे और ऐसा पॉलिटिशियन, ऐसा नेता, ऐसा इंसान, ऐसा लीडर हमारे देश को मिलना मुश्किल है। Manohar Parrikar brilliant mind simple life, इसको लिखा है नितिन गोखले ने। तो ये किताब भी कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रखती है। नेक्स्ट, उड़ीसा इतिहास। उड़ीसा के इतिहास के ऊपर एक किताब लिखी गई है जिसका विमोचन कर रहे हैं हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी। इसको लिखा है हरे कृष्ण मेहताब ने। हरे कृष्ण मेहताब ने। उड़ीसा को उत्कल भी कहा जाता है, द्राविड़ उत्कल बंगा। जब हम लोग भारत का नेशनल एंथम पढ़ते हैं तो उसमें ये जो उत्कल वाला पार्ट आता है, उत्कल उड़ीसा को ही कहते हैं। एक फर्स्ट अप्रैल को हम लोग उत्कल दिवस मनाते हैं, एक अप्रैल को हम लोग उत्कल दिवस मनाते हैं। तो हरे कृष्ण मेहताब की एक किताब है उड़ीसा इतिहास, उसका विमोचन किया हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने। सावरकर कंटेस्टेड लेगेसी 1924 टू 1966, ये किताब भी कहीं ना कहीं अपने में बहुत ही ज्यादा महत्व रखती है और ये वीर सावरकर के ऊपर है। सावरकर अ कंटेस्टेड लेगेसी 1924 टू 1966, इसको लिखा है विक्रम संपत ने। Star gazing the players in my life, ये ऑटोबायोग्राफी है रवि शास्त्री की। रवि शास्त्री जो फिलहाल इंडियन क्रिकेट टीम के, नेशनल क्रिकेट टीम के कोच हैं, उनकी ये ऑटोबायोग्राफी है star gazing the players in my life, written by Ravi Shastri. The bench, ये किताब है दोस्तों जिसको लिखा है मेघान मार्कल ने। मेघान मार्कल ने किताब लिखी है the bench.
ऑपरेशन खुकरी, ऑपरेशन खुकरी का विमोचन किया था हमारे देश के सीडीएस ने, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, और इसको लिखा है मेजर जनरल राजपाल पुनिया और मिस दामिनी पुनिया ने। ऑपरेशन खुकरी, जिसका विमोचन जैसा कि मैंने बताया, जिसका विमोचन हमारे देश के सीडीएस बिपिन रावत जी ने किया था, ऑपरेशन खुकरी का। The Commonwealth of cricket, इसको लिखा है दोस्तों रामचंद्र गुहा ने। The Commonwealth of cricket the किसने लिखा है दोस्तों? रामचंद्र गुहा ने। बैटलफील्ड, जैसा कि आप लोगों को स्क्रीन पर नजर आ रहा गए, इसको लिखा है विश्राम बेदेकर ने। विश्राम बेदेकर ने ये किताब लिखी है बैटलफील्ड। ये बड़ी इंपॉर्टेंट किताब है, address book, a publishing memoir in the time of Covid. Address book करके एक मेमोयर है जिसको कोविड के वक्त में लिखा था रितु मेनन ने, जिसको कोविड के वक्त लिखा था रितु मेनन ने। तो यह भी कहीं ना कहीं अपने में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट किताब है किसी भी आने वाले एग्जामिनेशन के लिए। झुम्पा लाहिरी ने दोस्तों एक किताब लिखी है जिसका नाम है वेयर अबाउट्स। झुम्पा लाहिरी काफी, अ, नोन राइटर हैं हमारे देश में। झुम्पा लाहिरी ने एक किताब लिखी है whereabouts. Climate change explained for one and all, इसको लिखा है दोस्तों आकाश रेनिसन ने। आकाश रेनिसन ने किताब लिखी है climate change explained for one and all. दोस्तों सुरेश रैना, जो कि इंडियन क्रिकेट टीम के लिए खेल चुके हैं, फिलहाल चेन्नई सुपर किंग के लिए खेलते हैं, इन्होंने महेंद्र सिंह धोनी के साथ रिटायरमेंट की घोषणा की। इनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है हमारे देश के क्रिकेट में। इन्होंने अपनी एक बायोग्राफी लॉन्च की है, believe what life and cricket taught me. Suresh Raina ने यह किताब भारत सुदर्शन के साथ मिलकर लिखी है, believe what life and cricket taught me.
तो दोस्तों, ये कुछ किताबें थीं जो इस साल हमारे देश में छपी, पब्लिश हुई, लिखा गया अलग अलग फ़ील्ड के महारथियों के द्वारा। और भी कई सारी किताबें हैं जिनके ऊपर हम डिस्कस करेंगे। इसके बारे में बात करेंगे हम लोग अगले सफ़र में। उम्मीद है आज का सफ़र आप लोग को पसंद आया होगा। अपना प्यार दीजिए Guru Ghantal को, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए। अगर आपके कोई सजेशन गए तो सजेशन भी कमेंट बॉक्स में लिखकर सबमिट कीजिए। I promise you कि मैं उन सजेशंस पर ज़रूर काम करूँगा। Thank you so much. अलविदा, शुक्रिया, टेक केयर।